डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है लिब्रा यानी कि तुला के अप्रैल 2022 के मंथली राशिफल का, मासिक राशिफल का, मंथली होरोस्कोप का। कैसा रहेगा तुला के जातकों का अप्रैल 2022 और आपके लाइफ के प्रमुख एस्पेक्ट्स जैसे जैसे कि general predictions, career, business, love life, married life, students, health, finance, इन सब टॉपिक्स को यह राशिफल कवर करेगा। यह राशिफल लग्न पर आधारित होता है, लेकिन यदि आपको अपना लग्न नहीं पता तो फिर आप इसको अपनी राशि से भी ऑब्जर्व कर सकते हैं। क्या उपाय करना होगा तुला लग्न के जातकों को, वो आपको वीडियो के अंत में मिल जाएगा। तो शुरुआत करते हैं तुला के अप्रैल 2022 के मासिक राशिफल का जनरल प्रेडिक्शंस के साथ। तुला लग्न के जातकों के लिए महीना ओवरऑल अच्छा ही दिख रहा है। सबसे पहले तो आपके लग्न के स्वामी पांचवें स्थान में रहेंगे, जो कि एक त्रिकोण स्थान है, एक लक्ष्मी स्थान है। जब भी लग्न के स्वामी केंद्र या त्रिकोण में जाते हैं तो राजयोग बनाते हैं, और क्योंकि आपके लिए त्रिकोण में बैठेंगे तो ये राजयोग उत्पन्न करेंगे और बहुत सकारात्मकता आपको देंगे। ये बहुत अच्छी चीज़ है। बहुत सारे राशि परिवर्तन हो रहे हैं अप्रैल में। राहु, केतु, बृहस्पति, शनि, जो चार बड़े ग्रह हैं, मतलब कि जो धीरे चलते हैं, उनके राशि परिवर्तन हो रहे हैं। राहु, केतु, बृहस्पति की वीडियोस हैं मेरे चैनल पे, आप देख सकते हैं यदि आप चाहते हैं देखना तो। शनिदेव की भी कुछ दिनों में आ जाएगी। केतु क्योंकि आपके लग्न में आ रहे हैं तो थोड़ा अपनी सेहत का आपको ध्यान देना पड़ेगा। जब ट्रांजिट होता है यानी कि राशि परिवर्तन होता है तो वो समय स्पेशली जब केतु लग्न में आते हैं तो सेहत के लिए अच्छा नहीं होता, तो अचानक से सेहत बिगड़ सकती है। इस चीज़ का आपको बहुत ध्यान रखना है। बाकी चीज़ों को इस महीने थोड़ा सा कम प्रायोरिटी भी देंगे तो चलेगा, लेकिन सेहत को आपको इस महीने बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी देनी है। <clears throat> Rahu आपके सातवें स्थान में आ रहे हैं। जिन लोगों की शादी की बात टल रही थी, अटक रही थी, नहीं बन रही थी, उनकी बात आगे बढ़ सकती है। और भौतिक सुखों की प्राप्ति के लिए राहु काफ़ी अच्छे रहेंगे। और जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए भी ये समय बहुत अच्छा रहेगा।
कुछ योगों की बात कर लेते हैं जो आपके लिए इस महीने बन रहे हैं। रोचक योग रहेगा कुछ दिनों के लिए, मंगल क्योंकि उच्च के रहेंगे चौथे घर में, तो लीडरशिप क्वालिटी दिखाने का आपको मौका मिलेगा और काफ़ी साहस भी आपके अंदर रहेगा। सस योग भी पूरे महीने ऑलमोस्ट बना रहेगा जो कि शनिदेव द्वारा बनता है, और क्योंकि आपके लिए शनिदेव बहुत शुभ हैं, योग कारक हैं, आपके लग्न पर भी दृष्टि रहेगी, तो ये भी आपके लिए बहुत अच्छा योग रहेगा। दोनों ही योग लीडर बनाने की कैपेबिलिटीज़ रखते हैं, तो अपनी पर्सनल लाइफ में या प्रोफेशनल लाइफ में एक लीडर बन के आप उभर सकते हैं। भेरी योग भी बन रहा है, ये भी बहुत अच्छा है। जिन दंपतियों को फैमिली प्लानिंग में आगे बढ़ना है उनके लिए महीना बहुत अच्छा है। राजधर्म योग बन रहा है महीने की शुरुआत में। गवर्नमेंट से आपका कुछ काम अटक रहा था तो वो आगे की ओर बढ़ सकता है। मृदंग योग बन रहा है, ये भी बहुत अच्छा है। गवर्नमेंट से कुछ लाभ प्राप्त हो सकता है, जहां काम करते हैं वहां पे मैनेजमेंट से कुछ लाभ प्राप्त हो सकता है और घर के बड़ों से भी लाभ प्राप्त हो सकता है। एक शूल योग बन रहा है, वैसे सबकी कुंडली में है क्योंकि नाभस योग में नाभस योग होता है तो सभी की कुंडली में इस महीने रहेगा शूल योग, लेकिन सबकी कुंडली में किस किन घरों में बनता है, किस तरह से बनता है, उसका अलग प्रभाव हो जाता है। आपके लिए मैं यही कहूँगा कि साहसी तो आप रहेंगे, लेकिन क्योंकि ये शूल योग बन रहा है और आपके कुंडली के प्रभाव से ये पता चलता है कि आप साहसी के साथ कई कई जगह पे बहुत एग्रेसिव भी हो सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव, तो इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। जो एग्रेशन है ये आपके लिए थोड़ी नकारात्मक हो सकती है। बहुत कुछ आप अचीव कर पाएंगे इस महीने में। इच्छा प्राप्ति, इच्छा पूर्ति के कई बार योग बनेंगे तो वो बहुत अच्छा रहेगा। <clears throat> लाइफ को आगे लेके जाने के लिए आपको इंस्पिरेशन मिलेगी इस महीने, वो भी आपके लिए बहुत पॉजिटिव दिख रहा है। बार बार मैं ये देख रहा हूँ, कई बार कुंडली में, नवामसा में, दशांशा में इच्छा पूर्ति के योग बन रहे हैं। क्योंकि नवामसा में है तो मतलब कि आपकी कोई बहुत ही पर्सनल लाइफ में इच्छा जो बहुत समय से पूरी नहीं हो रही थी वो इस समय पूरी हो सकती है, इस महीने पूरी हो सकती है। क्योंकि दशांशा में भी कई बार बनेगा, मतलब कि करियर में भी आपकी कोई इच्छा थी वो भी इस महीने पूरी हो सकती है। महीने के अंतिम भाग के आसपास या कहिए 20 तारीख के बाद थोड़ा पर्सनल लाइफ में कुछ प्रॉब्लम आ सकती है और यदि किसी से वाद विवाद की स्थिति उत्पन्न होती है तो उसको ज़्यादा सीरियसली मत लीजिएगा, वरना वो आपकी मेंटल हेल्थ पर बहुत अफेक्ट करेगा नेगेटिव वे में। थोड़े एडजस्टिंग नेचर के रहेंगे इस महीने तो बहुत अच्छा रहेगा और अपनी कम्युनिकेशन में भी एक क्लैरिटी ला के रखेंगे तो भी बहुत अच्छा रहेगा। ये महीना ओवरऑल तुला लग्न के जातकों के लिए बहुत ही अच्छा दिख रहा है। इस महीने का लाभ आपको ज़रूर उठाना है। करते हैं प्रोफेशन की तरफ और शुरुआत करते हैं। जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए महीना कैसा रहने वाला है, क्योंकि दसवें घर के स्वामी चंद्रमा है, उनकी गति तो बहुत तेज़ रहती है, इसलिए हम दसवें घर पे ज़्यादा दृष्टिकोण रखेंगे, ज़्यादा दृष्टि डालेंगे। दसवें घर पर मंगल और शनि की दृष्टि रहेगी। दोनों ही काफ़ी स्ट्रांग है, लेकिन मंगल ने दिग्बल लूज किया हुआ है। तो इसका एक ही मतलब है कि थोड़ा अपने कार्य क्षेत्र में आप आगे तो बढ़ेंगे, लेकिन कई चीज़ों को लेकर थोड़े इरिटेटेड हो जाएंगे, क्योंकि यदि आपके हिसाब से काम नहीं हुआ तो वो चीज़ आपको बहुत फ्रस्ट्रेट करने वाली है। बाकी ये महीना अच्छा दिख रहा है क्योंकि मंगल उच्च के हैं, दृष्टि डालेंगे दसवें घर पे, शनि अपनी राशि में है, तो करियर में आगे बढ़ने का मौका आपको ज़रूर मिलेगा। तेरह तारीख के बाद बृहस्पति छठे स्थान में आ जाएंगे और दसवें घर पर दृष्टि डालेंगे। ये भी आपके लिए अच्छा है क्योंकि बृहस्पति आपके लिए तीसरे घर के स्वामी हैं और छठे घर के स्वामी हैं, तो आगे बढ़ने की लालसा बढ़ेगी, आगे बढ़ने की इच्छा बढ़ेगी और आप काफ़ी कॉम्पिटिटिव भी फील करेंगे। तो ये महीना आपके लिए काफ़ी अच्छा दिख रहा है। बस थोड़े फ्रस्ट्रेशन के कारण आप कुछ गलत काम कर सकते हैं, गलत निर्णय ले सकते हैं कार्य क्षेत्र में, इससे आपको थोड़ा बच के रहना है। फाइनेंशियली भी ये महीना करियर के प्रोस्पेक्ट से अच्छा दिख रहा है। सैलरी बढ़ सकती है, इंक्रीमेंट बढ़ सकते हैं, कुछ ना कुछ पैसों के हिसाब से अच्छा आता हुआ आपकी तरफ दिख रहा है। मतलब कि जो काम करेंगे उसके हिसाब से, बल्कि उसकी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा आपको पैसा प्राप्त हो सकता है। लेकिन अपने करियर को और सुधारने के आप प्रयास कीजिए इस महीने, अपने स्किल्स को और अपग्रेड करने का प्रयास कीजिए। थ्योरी थ्योरेटिकल चीज़ें सीखना सही है, लेकिन आप इस महीने आपको थोड़ा प्रैक्टिकलिटी पर भी ध्यान ज़्यादा देना होगा। यदि किसी को कुछ सिखाने का मौका मिलता है आपको अपने कार्य क्षेत्र में, तो उस मौके को जाने मत दीजिएगा, क्योंकि एक तरह से वो आपको ही हेल्प करेगा आने वाले समय में। गवर्नमेंट संबंधित जॉब करते हैं, गवर्नमेंट जॉब करते हैं, सेल्स या मार्केटिंग से जुड़ी कोई जॉब करते हैं, IT या कम्युनिकेशन से जुड़ी काम कोई जॉब करते हैं आप, तो आपके लिए ये महीना बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। ओवरऑल करियर के प्रोस्पेक्टिव से ये महीना अच्छा ही दिख रहा है। अब चलते हैं बिजनेस की तरफ। जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए महीना ओवरऑल तो अच्छा रहेगा, क्योंकि सातवें स्थान को भी देखना पड़ता है और वहाँ के स्वामी हैं मंगल, और वो उच्च के रहेंगे और सातवें घर पर दृष्टि भी डालेंगे। महीने के शुरुआती समय में तो यहीं पे रहेंगे, तो ये आपके लिए बिजनेस के लिए बहुत अच्छा है। बिजनेस में साहस रह, रहेगा आपके अंदर, आगे बढ़ पाएंगे, कई विघ्न कई ऑब्स्टेकल्स आपके बिजनेस से दूर हो पाएंगे। तो ओवरऑल आपके लिए बिजनेस के हिसाब से महीना अच्छा दिख रहा है। लेकिन यदि फैमिली बिजनेस करते हैं, यानी कि आपके फैमिली मेम्बर्स आपके साथ इन्वॉल्व हैं बिजनेस में, तो इस महीने में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आ सकती है। कुछ ना कुछ पैसे को लेकर या रोल को लेकर कि बिजनेस में आपका क्या रोल है, कितना शेयर है, इन चीज़ों को लेकर थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, थोड़े ईगो क्लैशेस भी हो सकते हैं।
वैसे आगे बढ़ने का, अपने बिजनेस को आगे बढ़ाने का बहुत मौका आपको इस महीने मिल मिल सकता है, लेकिन एक ही चीज़ बार बार सामने आ रही है कि इमोशंस के कारण थोड़ी बहुत प्रॉब्लम बिजनेस में हो सकती है और ज़्यादा चांसेस इसी के दिख रहे हैं कि यदि आपका फैमिली बिजनेस है तो ये महीना थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक इमोशनली रहने वाला है। महीने की शुरुआत में अपने बिजनेस के बारे में थोड़ा और रिसर्च करेंगे तो अच्छा रहेगा। महीने के बीच में कंपटीशन बहुत रहेगा, लेकिन आपको कार्य भी बहुत मिलेगा, लेकिन काम का बर्डन ज़्यादा रहेगा। महीने के अंत में आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो सकता है, जो मेहनत कर रहे थे उसके रिजल्ट अच्छे प्राप्त हो सकते हैं। रिसर्च से जुड़ा, मार्केटिंग से जुड़ा, फाइनेंस से जुड़ा कुछ भी बिजनेस करते हैं तो ये महीना आपके लिए लाभकारी है। चलते हैं लव लाइफ की तरफ, क्योंकि शुक्र पंचम स्थान में रहेंगे तो इमोशनली तो ये महीना ठीक ठाक ही दिख रहा है रिलेशनशिप के लिए, लेकिन सूर्य का सप्तम स्थान में आना महीने के बीच में थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं जिनका नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन बना हुआ है। ये महीना इस सिचुएशन से निकलने के लिए बहुत अच्छा है। बहुत ज़्यादा संभावना है कि जो भी प्रॉब्लम आ रही थी वो रिजॉल्व हो जाएगी, उसका सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। लेकिन लोगों की ज़्यादा ना सुने। ऐसा दिख रहा है कि कई लोग आपको इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, आपको सलाह दे रहे हैं, ये कर लो वो कर लो। इसके चक्कर में जो रियल में आपको करना चाहिए अपने मन की बात नहीं सुन पा रहे हैं। लोगों से बहुत इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, इसलिए वो जो नो कॉन्टैक्ट की सिचुएशन बनी हुई है उससे निकल नहीं पा रहे हैं। बहुत ज़्यादा संभावना है कि यदि आपने अपने मन की सुनी और एक सिंसियर एफर्ट आपने डाला तो इस नो कॉन्टैक्ट की सिचुएशन से आप निकल पाएंगे। अब बात करते हैं नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए महीना कैसा रहेगा। नए रिलेशनशिप के लिए महीना अच्छा है, ठीक ठाक है बल्कि, लेकिन यदि आप रिलेशनशिप स्टार्ट करना चाहते हैं तो पहले अपने पर्सपेक्टिव पार्टनर को आपको समझना पड़ेगा। ऐसा दिख रहा है कि आप उनको समझ नहीं पाए हैं, जितनी भी आपकी बातें हुई हैं आप उनको ढंग से समझ नहीं पाए हैं, इसीलिए शायद वो कनेक्शन अभी तक आपका सेट नहीं हुआ है, वो कनेक्शन आपका नहीं बैठा है, जिसके कारण नया रिलेशनशिप अब तक स्टार्ट नहीं हो पा रहा। इस महीने यदि उनको और समझने के आप प्रयास करेंगे तो बहुत ज़्यादा संभावना है कि रिलेशनशिप आपका स्टार्ट हो जाएगा। अब बात करते हैं जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं। ठीक ठाक महीना दिख रहा है। महीने की शुरुआत में इंट्यूशन बहुत अच्छी रहेगी, लेकिन साथ ही में भ्रमित भी रहेंगे। यदि आपको लगता है आपके पार्टनर कुछ गड़बड़ कर रहे हैं आपके पीठ के पीछे और ये आपको महीने की शुरुआत में लगता है, तो बहुत ज़्यादा संभावना है वो चीज़ ठीक होगी। महीने का मध्य भाग का समय ठीक ठाक है। कुछ प्रॉब्लम्स यदि रिलेशनशिप में आ रही थी तो दूर हो जाएंगी और चीज़ें पॉजिटिव डायरेक्शन में बढ़ेंगी और एडवेंचरस सा थोड़ा समय रहेगा, कुछ नया आप दोनों ही करने का प्रयास करेंगे।
महीने का अंतिम भाग भी रिलेशनशिप के लिए अच्छा है, लेकिन वहाँ पे थोड़ा इमोशंस ज़्यादा रहेंगे और इमोशंस के बहाव में कुछ गलत निर्णय, कुछ गलत कार्य कर सकते हैं। तो मिला जुला सा ये महीना दिख रहा है लव एंड रिलेशनशिप के लिए। चलते हैं मैरिड लाइफ की तरफ। ये महीना ठीक ठाक सा दिख रहा है मैरिड लाइफ के लिए, क्योंकि सूर्य देवता सप्तम स्थान में आ जाएंगे और उच्च के हो जाएंगे, तो थोड़ा सा नकारात्मक प्रभाव शादीशुदा ज़िंदगी में पड़ सकता है महीने के मध्य भाग के बाद। डिटेल में बात करेंगे इस बारे में। ऐसा दिख रहा है कि बहुत सारे चेंजेस आने वाले हैं इस महीने आपके मैरिड लाइफ में, तो उसके लिए तैयार रहिएगा। जितना पर्याप्त मात्रा में बोलेंगे, यानी कि ज़रूरत से ज़्यादा नहीं बोलेंगे, तो आपके लिए महीना अच्छा रहेगा। कम बोलिए, स्पष्ट बोलिए, जितना ज़रूरत है सिर्फ उतनी ही बात आपको करनी है। जहाँ ज़्यादा बातें करी, जहाँ ज़रूरत से ज़्यादा बात करी, जहाँ ओवर कम्युनिकेशन आपने किया, वहीं आपके मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम आना शुरू हो जाएंगी। चीज़ों को जल्दबाजी में करने का प्रयास मत कीजिए जहां आपकी शादीशुदा ज़िंदगी का सवाल आता है। समय के साथ चीज़ों को आगे बढ़ने देंगे तो महीना अच्छा रहेगा। जल्दबाजी में कुछ किया तो वहीं पे प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगी। महीने के शुरुआत में थोड़ा विश्वास बढ़ाइएगा अपनी शादीशुदा ज़िंदगी में, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि महीने की शुरुआत में कुछ ना कुछ ऐसा होगा या उससे कुछ समय पहले कुछ ऐसा होगा कि जिसके कारण विश्वास की थोड़ी कमी आ जाएगी वैवाहिक जीवन में। महीने का मध्य भाग अच्छा नहीं दिख रहा। भागना चाहेंगे अपनी शादीशुदा ज़िंदगी से। आपको एक बंधन के तरह लगना लगने लगेगा अपना वैवाहिक जीवन और दिल करेगा कि ये बंधन को तोड़कर कहीं उड़ जाऊं, कहीं भाग जाऊं। तो महीने के बीच का समय आपके लिए वैवाहिक जीवन के लिए अच्छा नहीं है। कुछ ना कुछ नकारात्मक भी हो सकता है, लेकिन ओवरऑल आपको ऐसा लगेगा कि मुझे इस बंधन में बंध कर नहीं रहना। महीने का अंतिम भाग शादीशुदा ज़िंदगी के लिए अच्छा दिख रहा है, लेकिन थोड़ा अपने पार्टनर की बातों को समझने का प्रयास कीजिएगा। सिर्फ बातों से कुछ नहीं होगा, बातों की गहराई को यदि समझने का आपने प्रयास किया तो आपके लिए महीने का अंतिम भाग अच्छा रहेगा। तो थोड़ा सा नकारात्मक दिख रहा है शादीशुदा ज़िंदगी के लिए महीना, थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा। अब चलते हैं पैसे की तरफ, यानी कि फाइनेंस एंड एक्सपेंसेस की तरफ। ग्यारहवें स्थान के स्वामी उच्च के हो जाएंगे महीने के बीच में, यानी कि सूर्य देवता। धन भाव के स्वामी उच्च के ही रहेंगे महीने की शुरुआत में, और लग्न के स्वामी भी लक्ष्मी स्थान में रहेंगे। तो ये महीना ओवरऑल पैसे की स्थिति के हिसाब से अच्छा ही दिख रहा है। देखते हैं पैसा कहाँ कहाँ से आ सकता है। शेयर मार्केट से इस महीने काफ़ी पैसा कमा सकते हैं, या फिर कुछ ऐसा काम करते हैं जहाँ पे एनालिसिस बहुत होता है, म्यूचुअल फंड आदि, या कुछ भी जहाँ पे एनालिसिस करना पड़ता है, तो आप इस महीने बहुत पैसा कमा सकते हैं। एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में काम करते हैं, उससे संबंधित कुछ करते हैं तो पैसा कमा सकते हैं।
इंटीरियर से जुड़ा, रियल एस्टेट से जुड़ा या फिर काउंसलिंग से जुड़ा कुछ काम करते हैं, कंसल्टेशन से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो बहुत पैसा कमा सकते हैं। और रिसर्च से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो भी इस महीने आप बहुत पैसा कमा सकते हैं। अब बात करते हैं कि खर्चा कहाँ कहाँ होगा। इस महीने अचानक से भी कई जगह खर्चे आपके होंगे। कुछ ऐसे खर्चे होंगे जिनके लिए आप तैयार नहीं थे और वो थोड़ा आपको फ्रस्ट्रेट भी करेंगे और ये सारे खर्चे या इनमें से मोस्टली खर्चे आपके महीने के शुरुआती समय में ही हो जाएंगे। खाने पीने पर, खाने पीने की वस्तुओं पर, ग्रॉसरीज पर इस महीने थोड़ा ज़्यादा खर्चा होता हुआ दिख रहा है और हो सकता है कि अपने घर के सौंदर्यकरण पर भी इस महीने थोड़ा अत्यंत खर्चा आपका होगा, थोड़ा ज़्यादा खर्चा होगा घर को अप अपग्रेड करने के लिए या उसको थोड़ा और ब्यूटीफुल बनाने के लिए। साथ ही में यात्राओं पर और गैजेट्स पर, यानी कि कुछ टेक्नोलॉजिकल सामान आप खरीदेंगे और उस पर भी इस महीने आपका खर्चा काफ़ी होने वाला है। लेकिन पैसा ज़्यादा आएगा, खर्चा कम होगा। खर्चा होगा लेकिन जितना आपका हॉरोस्कोप बता रहा है उसके हिसाब से इस महीने पैसा भी आपके पास काफ़ी आने वाला है। चलते हैं स्टूडेंट्स की तरफ। स्टूडेंट्स के लिए ओवरऑल ये महीना अच्छा रहेगा क्योंकि शनिदेव अपनी राशि में रहेंगे जो आपके पांचवें स्थान के स्वामी हैं, और बृहस्पति पंचम स्थान में रहेंगे, ये भी अच्छा है। कुछ समय बाद राशि परिवर्तन कर लेंगे लेकिन महीने के शुरुआती भाग में वहीं पर रहेंगे। तो ओवरऑल स्टूडेंट्स के लिए महीना अच्छा ही दिख रहा है। काफ़ी कॉन्फिडेंट फील करेंगे और फैमिली से भी इस महीने आपको हेल्प मिलेगी। जहाँ पे आपको लग रहा था कि फैमिली आपकी हेल्प नहीं कर रही तो उस परिस्थिति में चेंज आएगा और कुछ बहुत ही ऐसा आपके स्टडी लाइफ में हो सकता है जो आपको बहुत उत्साहित कर देगा। काफ़ी पढ़ाई लिखाई का बहुत ध्यान आप रखने वाले हैं इस महीने, काफ़ी स्टूडियस रहेंगे, फोकस रहेंगे और चीज़ों को पहले से ही प्रिपेयर करके रखेंगे। तो ओवरऑल तो आपके लिए ये महीना पढ़ाई के हिसाब से अच्छा दिख रहा है। लेकिन जो हायर स्टडीज़ करते हैं उन लोगों के लिए थोड़ा ये महीना प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, थोड़े ऑब्स्टिकल्स आ सकते हैं, थोड़े विघ्न आ सकते हैं। अब बात करते हैं जिनके एग्जाम्स हैं तो ये महीना कैसा रहेगा। ओवरऑल देखूं तो महीने के शुरुआती समय में यानी कि एक से दस के बीच में आपका कोई एग्ज़ाम पड़ता है तो ठीक ठाक समय है, लेकिन शायद आप एग्जॉस्टेड बहुत हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा प्रयास करेंगे, पढ़ेंगे, लेकिन जब एग्ज़ाम देने जाएंगे तो शायद आपका ब्रेन, आपका, आपकी बॉडी भी आपका साथ नहीं देगी, जिसके कारण शायद उतना अच्छा रिजल्ट आपका ना पाए या उतना अच्छा परफॉर्मेंस आपका नहीं रह पाए। महीने के बीच में आपका कोई एग्ज़ाम पड़ता है तो महीना तो उसका रिजल्ट बहुत अच्छा दिख रहा है क्योंकि अब बहुत एक ऑर्गेनाइज्ड वे में अपना एग्ज़ाम दे के आएंगे और उसकी प्रिपरेशन भी बहुत अच्छी तरह से कर पाएंगे।
महीने के अंतिम भाग में यदि आपका कोई एग्ज़ाम पड़ता है तो उसका मिला जुला प्रभाव रहेगा। यदि आप अपने सब्जेक्ट के प्रति पैशनेट हैं तो तो आपका एग्ज़ाम अच्छा जाएगा, अदरवाइज़ थोड़ी बहुत प्रॉब्लम उसमें हो सकती है। यदि आप फाइनेंस से जुड़ी कोई पढ़ाई करते हैं, साइंस से जुड़ी कोई पढ़ाई करते हैं या फिर IT communication से जुड़ी कोई पढ़ाई करते हैं तो ये महीना आपके लिए अच्छा है। चलते हैं सेहत पर। मैंने शुरू में ही कहा था कि केतु आपके लग्न में आ रहे हैं, ये सेहत के लिए अच्छा नहीं होता। और आपके लग्न के स्वामी पंचम में है, वह अच्छा है, लेकिन वहाँ पे छठे भाव के स्वामी बृहस्पति के साथ होंगे। बाकी सब चीज़ों के लिए बृहस्पति अच्छे हैं, लेकिन आपके लग्न के लिए छठे भाव के भी स्वामी हैं, तो वहाँ से भी अपना इफेक्ट देंगे। तो हेल्थ के हिसाब से ये महीना थोड़ा नकारात्मक हो सकता है। फिजिकल सेहत ज़्यादा बिगड़ सकती है, मेंटल सेहत फिर भी थोड़ी बहुत ठीक रहेगी, कभी-कभी वो बिगड़ सकती है क्योंकि उस पर चंद्रमा का बहुत प्रभाव रहता है और चंद्रमा क्योंकि बहुत तेज़ गति से चलते हैं तो मानसिक सेहत अप एंड डाउन चलती रहती है। लेकिन फिजिकल सेहत इस महीने थोड़ी आपकी बिगड़ सकती है। देखते हैं क्या-क्या प्रॉब्लम तंग कर सकती है। महीने के शुरुआती भाग में नसों से संबंधित problem, low energy, body pain आपको तंग कर सकता है। महीने के शुरुआती भाग में हैवी खाना ना खाएं, जितना सिंपल, जितना सात्विक खाना खा सकते हैं उतना सात्विक खाना खाइएगा तो आपकी सेहत बची रहेगी। महीने के बीच के समय में थायराइड संबंधित प्रॉब्लम, गले से संबंधित प्रॉब्लम और शोल्डर के आसपास के एरिया की प्रॉब्लम तंग कर सकती है। साथ ही में वाटर रिटेंशन की प्रॉब्लम और लिवर संबंधित प्रॉब्लम भी तंग कर सकती है। महीने के बीच के समय में वाटर बॉडी के पास ना जाएं, डूबने के चांसेस बन सकते हैं। महीने के अंतिम भाग में फिर से लोअर बॉडी में काफ़ी दर्द रहेगी और कानों से संबंधित कोई प्रॉब्लम भी आपको तंग कर सकती है। स्लीप डिसऑर्डर, एंग्जाइटी और सर से संबंधित प्रॉब्लम्स भी आपको इस महीने के अंतिम भाग में तंग करेंगी। तो थोड़ा सा नकारात्मक दिख रहा है सेहत के हिसाब से, अपना ध्यान दीजिएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको महीने के शुरुआती समय में ही, यानी कि एक दो तारीख को ही, किसी भी लक्ष्मी मंदिर में जाकर, लक्ष्मी नारायण मंदिर में जाकर या फिर दुर्गा मंदिर में जाकर मिश्री, अगरबत्ती के कुछ पैकेट और मीठा पान अर्पण करके आना है। साथ ही में कुछ दक्षिणा दे के आनी है और वहाँ पर बैठकर दुर्गा चालीसा का पांच बार और लक्ष्मी चालीसा का पांच बार पाठ करके आना है। यही आपके लिए सर्वोत्तम उपाय है इस महीने का। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।